डियर स्टूडेंट्स, अब तक हमने देखा कि क्या Real Number होता है, क्या नेचुरल नंबर होता है, क्या इंटीजर होता है, क्या होल नंबर होता है, क्या रैशनल नंबर होता है। हमने इसके बारे में स-, इन सब के चीज़ों के बारे में एक अपने नोट्स बना, आपने नोट्स बना लिए होंगे और अच्छी तरह समझ लिया होगा कि कैसे ये सारे नंबर, कैसे ये सारे नंबर सारे के सारे अटैच होते हैं किससे, Real Number से। अब हम आगे करते हैं, फिर हमने आगे जो सीखा वो सीखा यूक्लिड डिवीजन लेमा। क्या सीखा? यूक्लिड डिवीजन लेमा। उसके बारे में हमने सीखा कि वो जो टेक्निक है वो हमें हेल्प करती है एचसीएफ नंबर निक-, निकालने में। साथ के साथ हमने ये बात भी सीख ली कि उस टेक्निक, उस टेक्निक के माध्यम से हम कैसे किसी भी नंबर को नोट कर सकते हैं। जैसे यूक्लिड डिवीजन लेमा जो कि थ्योरम है आपकी, उसके अंदर दिया गया है यदि आप कोई भी नंबर, कोई भी नंबर शो करना चाहते हो तो कैसे शो करोगे, उसको ऐसे लिखोगे A is equal to B into Q plus में आर। क्लियर है? कितना होगा? प्लस में आर। जहां पे कंडीशन ये होगी कि जो बी जो है वो बड़ा रहेगा किससे, आर से, और आर बराबर और इक्वल टू क्या रहेगा, जीरो के। क्लियर है? जहां पे ए और बी, ए और बी वो क्या होंगे, पॉजिटिव इंटीजर्स होंगे। क्या होंगे? पॉजिटिव इंटीजर्स होंगे। सही है जी। <clears throat> हमने सीखा फिर कि ये क्या है, ये कोई नंबर होता है। ये जो बी है वो क्या होता है, हमें जितने के पार्ट बनाने होते हैं, हमें जितने के पार्ट बनाने होते हैं। और ये जो क्यू जो होता है वो किसका रिप्लाई होता है, हाउ मैनी का। किसका रिप्लाई होता है, हाउ मैनी का। ये बताता है हमें कितने ऐसे ग्रुप बनने वाले हैं। साथ में वो नंबर जो इस ग्रुप में काउंट नहीं होते, जो बच जाते हैं, उसे हम क्या करते हैं, आर से डिनोट करते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं, रिमाइंडर। क्या बोलते हैं उसे, आर को रिमाइंडर बोलते हैं हम। क्लियर है जी। अब जरा हम इस इन एग्जाम्पल्स को समझ लेते हैं। <clears throat> पहला एग्जाम्पल देखें, क्या show that any positive odd integer is of the form four q plus one और four q plus three where q is some integer. Q is some integer. सही हो जी। सबसे पहले क्वेश्चन को दिमाग में आपने समझा, पहले <clears throat> पहले आपने देखा, फिर आपने इस बात को क्वेश्चन को समझा, उसके बाद आपको कैसे सोचना है। एक बात देखो, ये जो, ये जो फॉर्म है वो यूक्लिड डिवीजन लेमा वाली फॉर्म है, यस और नो जो हमने सीखी है उसके अंदर मेरे को पता है ये जो क्यू होता है ये ग्रुप के नंबर होते हैं, हमें कितने चाहिए होते हैं, हमारी कितनी डिमांड होती है। मतलब उस स्टेटमेंट को लेके या जो जिस ग्रुप में से हमें अपने ग्रुप में सिलेक्ट करने हैं। जैसे ये जो अगले ने बताया है ए, ये जो बी है वो हम अपना ग्रुप बना रहे हैं, वो ग्रुप कितने बनेंगे ये कौन डिजिट कौन डिनोट करता है, क्यू डिनोट करता है। यहाँ पे भी हम कितने कितने ग्रुप बनाएँगे, चार के ग्रुप बनाएँगे, और वो कितने होंगे, वो कितने होंगे, क्यू होंगे, वो कितने होंगे इधर भी क्यू होंगे। सही हूं जी। अब जरा ध्यान से सुनिए, मैं कहना क्या चाहता हूं, अगला पूछना क्या चाहता है तुमसे, वो पूछना चाहता है कि यदि कोई पॉजिटिव ओड इंटीजर है, ओड इंटीजर का मतलब समझ लें, इंटीजर्स दो टाइप के, क्लियर है, हमने सीखा था पॉजिटिव नेगेटिव, इसके अंदर भी ओड और इवन नंबर्स होते हैं। ओड नंबर कौन से होते हैं, ओड नंबर, ओड नंबर कौन से होते हैं, जो दो से भाग नहीं होते, और इवन नंबर कौन से होते हैं, जो दो से भाग होते हैं। जीरो क्या होती है, जीरो एक इवन नंबर होती है, क्लियर है जी। जीरो क्या होती है, एक इवन नंबर होती है, सही हूं। जीरो इवन नंबर है, जीरो दो चार छह आठ दस बारह चौदह, जो दो से भाग हो रहे हैं वे सब के सब तुम्हारे क्या हो जाएँगे, इवन नंबर हो जाएँगे, यानी कि सम संख्याएँ हो जाएँगी। जो दो से भाग नहीं, भाग नहीं हो रहा वो तुम्हारा क्या हो जाएगा, विषम संख्याएँ हो जाएँगी। कौन संख्या हो जाएँगी, विषम संख्याएँ हो जाएँगी। क्लियर है। उसने पूछा है तुमसे यदि कोई विषम पूर्णांक, विषम पूर्णांक है, कोई भी सकारात्मक विषम, विषम पूर्णांक किस फॉर्म का होता है, फोर क्यू प्लस वन का होता है या फिर four Q plus three form का होता है, ये हमें प्रूव करना है, शो करना है आपको। तो सबसे पहले आपने ये देखा, ठीक है, फिर आपने देखा कि ये ग्रुप कितने के बनवा रहा है, चार चार के बनवा रहा है, यस और नो, कितने के ग्रुप बनवा रहा है वो अगला बंदा तुमसे, चार चार के ग्रुप बनवा रहा है, ठीक है जी, मैंने सोच लिया। उसने बोला कोई भी पॉजिटिव ओड इंटीजर, मैं अपने मन की मर्जी से मान लेता हूं, मैंने मान लिया ए होगा वो, ये ए मैंने मन की मर्जी से माना है, आप बी मानो, सी मानो, डी मानो, ई मानो, एफ मानो, इस बात से इस पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। क्लियर है। मैंने क्या मान लिया, ए मान लिया, ठीक है जी। वो अगला तुम्हें क्या बोल रहा है, मेरे को फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के फॉर्म में चाहिए, यानी कि उनमें फोर फोर के तो ग्रुप पक्का बन, बन रहे होगे ना, यस और नो, कितने बन रहे होंगे ग्रुप, फोर फोर के। तो यहाँ पे क्या लिख देता हूं, फोर क्यू। क्यू का मतलब समझ गए, कितने ग्रुप बनेंगे, कितने ग्रुप बनेंगे, how many, how many groups are made. मैंने क्या बोल दिया, क्यू। और तुम्हें पता है हाउ मैनी का जो भी हाउ मैनी का रिप्लाई होगा वो इंटीजर ही होगा, क्या होगा, इंटीजर ही होगा, सही है। यानी कि चार चार के कितने ग्रुप बनेंगे, क्यू बनेंगे, सही हूं। प्लस में जो बचा हुआ होगा वो कितने होंगे, आर होंगे। अब मेरे को कैसे पता लगा ये आर होंगे या बचेंगे, या बचे या हमेशा ही बचेंगे? मेरे को कैसे पता लग गया? इस बात का मुझे ऐसे पता लगा, मेरे को एक बात कंफर्म पक्का पता है, यदि किसी भी संख्या को, कोई भी सम संख्या हो, कोई भी सम संख्या, इस धरती पे जितनी भी सम संख्याएं हैं किसी को भी उठा के देख लो और उसे एक सम संख्या से भाग करो। किससे भाग करो? सम संख्या से। मैंने ये इसलिए ये क्यों बोला, क्योंकि अगले ने क्या दे रखा है, चार दे रखा है। चार क्या होता है? एक सम संख्या होती है, और पूछा गया है इसने विषम संख्या, यानी कि किसी भी विषम संख्या को अगर सम संख्या से भाग किया जाए तो रिमाइंडर तो हमेशा बचेगा ना भैया। अब इस बात को जरा समझ लेते हैं। मान लो ग्यारह क्या है तुम्हारा, ओड है, सही है, विषम संख्या है। जब मैं इसे किसी भी सम संख्या से भाग करूंगा, कोई भी सम संख्या ले लो, चार से भाग कर लो, चार दूनी आठ, बचा कितना, थ्री। ये सुनो कितना बचा, तीन, क्या बचा, शेषफल। तो हमेशा ही इस केस में शेषफल 101 प्रतिशत आएगा, 101 प्रतिशत शेषफल पक्का आ रहा होगा, इसलिए मैंने यहां पे लिख दिया आर। सही है जी, समझ पाए मैं क्या कहना चाहता हूं? अब मैं बड़े ध्यान से सुने। फिर मैंने हमने एक बात सीखी, किसने बताई है हमें, ये टेक्निक ने बताई, कौन सी, Euclid division lemma, E D L. इसने हमें क्या बताया कि ये जो आर की वैल्यू होगी ना, जो भी आर की वैल्यू होगी वो चार से छोटी होगी। सही बात है, अगले ने बोला है, अगले, अगले की स्टेटमेंट है, हमारी थ्योरम है, इसने बोला है कि आर की वैल्यू चार से छोटी होगी और जीरो के या तो बराबर होगी या जीरो से क्या होगी, बड़ी होगी। सही हूं। अब मैं इसकी फॉर्म की जांच कर लेता हूं जरा, मैं इसमें कितने केस बनेंगे। सबसे पहला केस तो ये हो सकता है कि आर की वैल्यू क्या हो, जीरो, यस और नो। फिर आर की वैल्यू क्या हो, वन हो। आर की वैल्यू क्या हो, दो। आर की वैल्यू क्या हो, तीन हो। क्या आर की वैल्यू चार होगी? चार नहीं होगी भैया। क्यों चार की वैल्यू क्यों नहीं होगी? क्योंकि अगले ने बोला है कि ये जो आर है वो चार से क्या है, छोटा है। छोटा है तो r is not equal to four, r is not equal to four, yes और नो। जरा अब, अब हम इन तीनों कंसेप्टों को समझ लेते हैं। देख, <clears throat> सबसे पहला अब नंबर वो क्या हो सकता है, a is equal to four q plus zero, सही है। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा केस में, फर्स्ट केस, दूसरे केस में फोर क्यू प्लस वन, तीसरे केस में क्या हो सकता है, a is equal to four q plus two, सही है। Third, third case, fourth case में क्या हो सकता है, फोर क्यू प्लस थ्री। यही जो मैंने आपको बताए हैं, यही चार के चार केस के अलावा कोई केस यहां पे नहीं आ सकता। क्लियर है? अगले ने फॉर्म जिसमें पूछी है four q plus one, four q plus three, इसी फॉर्म में हमें कोई नंबर लेना पड़ेगा, इसलिए मैंने वो नंबर कितना माना, a is equal to four q plus r. मैंने इस चार के ही ग्रुप बनाने शुरू कर दिए। मैंने क्यों चार के ग्रुप बनाने शुरू कर दिए? क्योंकि क्वेश्चन इसी फॉर्म में पूछा गया था, तो इसी यहीं से मैंने क्या उठा लिया, चार उठा लिया। हालांकि चाहता तो कहीं और से भी उठा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा ऐसा? वो मेरे काम को बढ़ाएगा, ना कि मेरे, मेरे काम को छोटा करेगा।
फालतू में मेरे को पजल करेगा। इससे अच्छा यही है, अगला जो तुमसे पूछ रहा है, अगला जो तुम्हें बोल रहा है, उसी की फॉर्म उठाओ। क्लियर है? अगले ने फोर क्यू पूछा, फोर चार चार के ग्रुप बनवाने को बनवाने को हमें हमें बता रहा है कि हमें चार क्यू के ग्रुप बनाने हैं, तो हम उसी के ग्रुप बनाते हैं ना, हम क्यों अपनी चलाएँ जब वो अगला हमारा काम आसान कर रहा है तो हम चार चार के ग्रुप बना लेते हैं। मैंने चार चार के ग्रुप बना के एक स्टैंडर्ड फॉर्म लिख दी कि भैया जो भी फॉर्म होगी वो इसी फॉर्म में होगी, सही है। फिर यहाँ से मेरे सवाल उठे कि कितने चांस बन सकते हैं, चांस मैंने सारे लिख लिए। ये कंडीशन हो सकती है आर जीरो के बराबर हो, एक कंडीशन हो सकती है आर एक के बराबर हो, एक कंडीशन हो सकती है आर दो के बराबर हो, एक कंडीशन हो सकती है आर तीन के बराबर हो। क्लियर है? <clears throat> ये तीन के चार के चार केस मैंने यहाँ पे आपके सामने लिख दिए। अब मैं इनको जरा समझ समझाता हूं आपको कि कैसे ये आपको हेल्प करेंगे इस क्वेश्चन को करेक्ट करने के लिए। देखो इधर, a is equal to four q plus zero, a is equal to four q plus zero. क्या इस बात को मैं ऐसे लिख सकता हूं कि a is equal to, a is equal to four q, सही है। इस बात को जरा समझे, यदि a is equal to four q है तो ये दो का मल्टीपल है। मेरे को कैसे पता लग गया दो का मल्टीपल है? मेरे को दिख गया भैया यहाँ पे कितना है, चार है। चार है तो किसका मल्टीपल है, दो का। दो का मल्टीपल है तो ये कौन, ये कौन सा नंबर हो गया, इवन नंबर हो गया। और चाहिए क्या, ओड इंटीजर चाहिए। क्या, ओड इंटीजर चाहिए। यानी ये मामला तो गड़बड़ा कर, गड़बड़ कर रहा है, काट दो, इसका कोई काम नहीं है। अब अगले में आए, a is equal to four q plus one, four q plus one, ये मामला सही है। ये मामला मेरे को सही भी लगा और मैं एक बार दिमाग में सोच भी लूं कि यहां पे लिखा हुआ है चार, भाई चार का मतलब ये हुआ कि भाई कोई भी मल्टीपल चार का, कोई भी मल्टीपल चार का मतलब ये हुआ कोई भी मल्टीपल इवन नंबर का, और इवन नंबर में जब भी एक ऐड किया जाएगा वो आपको हमेशा ही क्या देगा, ओड देगा। यानी कि ये यहां पे भी अच्छा, यहां पे भी सही लग रहा है। और यदि हम कोई एग्जांपल लेके यहां पे कोई इंटीजर पुट करके रखें तब भी ये अप्लाई हो रहा है, यानी कि ये सही है। क्लियर है। अगला देखते हैं, four q plus two, a is equal to four q plus two. Clear है। क्या मैं इस बात को यूं लिख दूं, two into two q plus one, सही है। मैंने क्या लिख दिया, फोर क्यू प्लस टू को two into bracket two q plus one. अब ये ऐसा लिखने से क्या हो गया बच्चे, ऐसा लिखने से दो कॉमन आ गया और कहीं पे दो आ गया तो वो कौन सा नंबर हो गया, इवन नंबर हो गया। अगर वो इवन नंबर हो गया तो हमें इवन नंबर की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें क्या बोला गया है, positive odd integer. Positive odd integer बनाए गए, नहीं बना, नहीं बना तो ये केस क्या हो गया आपका, गलत हो गया, सही है। अब अगला केस उठाएं। अगला केस क्या है, a is equal to four q plus three, A is equal to four Q plus three. मैं बता दिया है आपको पहले ही, यदि किसी भी इवन नंबर में, यदि किसी भी इवन नंबर में ओड नंबर ऐड कर दिया जाए तो वो हमेशा ही क्या देगा तुम्हें, ओड नंबर ही देगा, ओड नंबर ही देगा। ध्यान रखें, ये आपकी प्रॉपर्टी होती है इवन और ओड नंबर की। मैं आपको लिख देता हूं इधर ही, देखिए जरा ध्यान से। यदि इवन नंबर में, इवन मतलब दो से भाग होने वाला, इवन नंबर में इवन ऐड कर दोगे तो वो हमेशा ही क्या देगा, इवन नंबर देगा। सही है जी। अगला ध्यान में रखें, यदि ओड नंबर में ओड ऐड कर दोगे तो वो हमेशा ही कौन सा नंबर देगा, इवन नंबर देगा। खास बात है। साथ में एक प्रॉपर्टी जो सबसे जबरदस्त और सबसे अच्छी लगती है मेरे को, वो प्रॉपर्टी ये होती है कि यदि किसी इवन नंबर में, यदि किसी इवन नंबर में तुमने ओड ऐड कर दिया तो वो हमेशा ही तुम्हें क्या देगा, ओड नंबर देगा। क्लियर है? यही कहानी यहां पे हो रही है। ये किसका मल्टीपल है, दो का। दो का मल्टीपल यानी कौन सा number, even number. Even number हो गया तो इवन नंबर में तुमने कौन सा ऐड कर दिया, ओड नंबर। तो अब देगा क्या, ओड नंबर। और तुम्हें चाहिए भी क्या, ओड नंबर। तो यानी ये प्रॉपर्टी भी सही है। यस और नो? तो ये प्रॉपर्टी भी क्या है, सही है। यानी कि हमने एक डिजिट एक ग्रुप को मान लिया अपने मन में ही, और उस ग्रुप को मानकर हमने ये सिद्ध कर दिया कि फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री सही है। ध्यान से सुन लें, हमने फोर इसलिए लिया, फोर फोर के ग्रुप इसलिए बनाए ताकि हम इस बात को समझ पाए कि एग्जामिनर हमसे क्या पूछना चाह रहा है। वो क्वेश्चन में चार दे रहा है, अगर यहां पे पांच ले लूं तो गधे वाली कहानी हो जाएगी। अगले ने पूछा कुछ और तुम बता कुछ और रहे हो, वो कहानी सही नहीं बैठेगी। इसलिए जो उसने पूछा है वही हमें यहां लेना होता है, जो उसने पूछा है वही हमें यहां लेना होता है। यहां पे फोर है तो यहां पे फोर लिखेंगे, A is equal to four Q plus R. Clear है जी। फिर मैंने देखा अपना यूक्लिड डिवीजन लेमा लगाया, उसके अंदर हम देखा कि आर की वैल्यू किससे कम होनी चाहिए, चार से कम होनी चाहिए, जीरो के बराबर होनी चाहिए। यही केस है, यानी कि फोर और जीरो, जीरो इंक्लूड है, फोर इंक्लूड नहीं है। ये इतने केस बनेंगे, r is equal to four के बराबर ये वाला केस हम नहीं लेंगे। तो जीरो वन टू थ्री, ये जो चार के चार केस है मैंने यहाँ पे पुट कर दिए। Four Q plus zero, four Q plus one, four Q plus two, four Q plus three. Clear है? ये चार केस बने। ये चार केस बन के हमने एक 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 का केस लेके समझ लिया कि ये केस तो गलत हो गया, दो का मल्टीपल है, ये केस भी गलत हो गया, दो का मल्टीपल है, इवन नंबर है। ये केस दोनों ठीक हो गए, क्योंकि ये केस दोनों इसलिए ठीक हो गए क्योंकि ये इवन प्लस ओड के फेनोमेना को, इवन प्लस ओड के फेनोमेना को सही ठहरा रहे हैं और एकदम करेक्ट है। यही था जी आपका पूरा फर्स्ट का सॉल्यूशन।